गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हम पढ़ेंगे ghatna chakra Indian Polity की जो 2022 की सीरीज चल रही है, जो टारगेट किए गई है UPPCS, MPPCS, RO ARO exams के लिए। तो इसमें हम लोगों ने लोकसभा, राज्यसभा पढ़ा और आज हम पढ़ेंगे संसद का जो थर्ड पार्ट है, कार्य संचालन और विधायी प्रक्रिया। अर्थात जो संसदीय कार्य होते हैं, संसद में जो बैठकें होती हैं, उनमें जिन नियमों का प्रयोग किया जाता है, जिन प्रावधानों का प्रयोग किया जाता है, उसके बारे में सारी चर्चाएं यहाँ पर देखने को मिलेंगी। और इससे संबंधित लगभग 140 के आसपास जो एमसीक्यूज़ हैं जो पुराने एग्जाम्स में आए हुए हैं, जैसे यूपीपीसीएस में आए हैं, यूपीएससी आईएएस में आए हैं, एमपीपीसीएस, राजस्थान, बिहार पीसीएस, आरओ एआरओ, जहाँ जहाँ भी ये इंपॉर्टेंट प्रश्न आए हुए हैं, हम उन सभी को आज हम कवर करेंगे और आगे आने वाले एग्जाम्स में क्या प्रश्न बन सकते हैं तो उस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो शुरू करते हैं हम आज की क्लास को। तो आज का हमारा टॉपिक क्या है? आज का हमारा टॉपिक है कार्य संचालन और विधायी प्रक्रिया। इसमें हम नोट्स पढ़ते हैं। संसद उच्चतम विधायी संस्था। उच्चतम विधायी संस्था का मतलब सबसे ऊंची संस्था है जो कानून बनाती है। संविधान में संशोधन का अधिकार भी संसद को ही प्राप्त है। यह संशोधन 368 के अंतर्गत संविधान के किसी भाग में संशोधन कर सकती है। संसद के दो सत्रों के बीच आधिकारिक जो अधिकाधिक अंतराल होता है वो छः महीने का होना चाहिए, उससे अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए। लोकसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, महासचिव, राज्यसभा के सभापति, उपसभापति आदि संसद के अधिकारी कहलाते हैं। कोई भी संसद सदस्य अगर 60 दिन तक सदन को बिना सूचना दिए अनुपस्थित रहता है तो उसकी सदस्यता को समाप्त कर दिया जाता है। वहीं भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 105 है वो यह कहता है कि संसद के सदस्यों के विशेषाधिकार और उन्मुक्तियों को निर्धारित करता है, यानी कि जो पार्लियामेंट के मेंबर होते हैं उनको कुछ विशेष अधिकार मिले होते हैं, आम नागरिकों से अलग हटके उन्मुक्तियाँ होती हैं उनको बताता है। वहीं दो सौ तिरपन आर्टिकल कहता है अंतर्राष्ट्रीय संधियों को संपूर्ण भारत में या उसके किसी भाग में लागू करने के लिए संसद राज्य सूची के विषयों पर कोई भी कानून बिना किसी राज्य की सहमति से बना सकती है। जबकि राज्य सूची पर कानून कौन बनाता है? राज्य विधानमंडल बनाता है। लेकिन अगर वो कोई नियम जो अंतर्राष्ट्रीय संबंधों से संबंधित है तो वहाँ पर क्या होता है, संसद कानून बना लेती है और किसी भी राज्य से उसे पूछने की आवश्यकता नहीं होती है। अंतर्राष्ट्रीय समझौते को प्रभावी बनाने के लिए संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है। सदन का अध्यक्ष किसी सदस्य को बोल बोलने से रोककर अन्य को बोलने के लिए कह सकता है। अर्थात जैसे लोकसभा स्पीकर या राज्यसभा के जो सभापति होते हैं वो क्या करते हैं कि जब कोई सदस्य अपनी बातों को रख रहा होता है सदन में तो उन्हें लगता है कि अब इसका समय ज़्यादा हो गया, यानी इसने तीन मिनट चार मिनट से ज़्यादा बोल लिया है, तो उसे वो कह देते हैं कि आप बैठ जाइए और अब दूसरे सदस्य को बोलने दीजिए, क्योंकि बाकियों को भी मौका मिलना चाहिए। तो इस प्रक्रिया को कहते हैं बैठ जाना, यील्डिंग the floor, यानी ज़मीन पर बैठ जाना नहीं, अर्थात अपनी सीट पर बैठ जाइए।
सदन के किसी सदस्य द्वारा वह जिस दल से चुनकर आया है उसका त्याग कर दूसरे दल में शामिल हो जाए तो पक्ष त्याग यानी क्रॉसिंग द फ्लोर कह दिया जाता है। यानी जिस पार्टी से आप चुनकर आए थे अचानक आपका मन विचलित हो गया, परिवर्तित हो गया और आपने उस पार्टी को छोड़ के किसी दूसरी पार्टी को ज्वाइन कर लिया, तो इसे हम क्रॉसिंग द फ्लोर कहते हैं। वहीं शून्यकाल भारत की संसदीय व्यवस्था की देन है। यह अधिकतम एक घंटे का हो सकता है और यह प्रश्नकाल के बाद सामान्यतः बारह बजे से लेकर दोपहर एक बजे तक चलता है। अनुच्छेद 109 के अनुसार कहा जा रहा है, धन विधेयक को लोकसभा में पूरा स्थापित किया जाता है, राज्यसभा में नहीं। धन विधेयक जिसमें केवल व्यय उल्लिखित होते हैं, अनुच्छेद 110 धन विधेयक में निर्दिष्ट कोई विषय उसमें सम्मिलित नहीं है तो उसे संसद के किसी भी सदन में प्रारंभ किया जा सकता है। इसे साधारण विधेयक की तरह पेश किया जाता है। अगर किसी विधेयक में आय या व्यय या कर या ऋण या उधार लेने की शक्ति, इनसे संबंधित अगर कोई विषय नहीं दिया हुआ है, सामान्य विषय दिए हुए हैं, तो उसे हम साधारण विधेयक के तौर पे मानेंगे, न कि धन विधेयक के तौर पे। लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक राज्यसभा द्वारा भी पारित मान लिया जाता है। यदि राज्यसभा चौदह दिन तक कोई कार्रवाई नहीं करता है, लोकसभा द्वारा विचार किए के लिए भेजे गए धन विधेयक को राज्यसभा चौदह दिन तक रोक सकती है। अनुच्छेद 108 के अनुसार अनुच्छेद 108 के अनुसार संसद के दोनों सदनों का संयुक्त बैठक या संयुक्त अधिवेशन तब आयोजित किया जाता है जब किसी विधेयक, धन विधेयक अर्थात अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान संशोधन विधेयक के अतिरिक्त पर विचार करने और उसे पारित करने के लिए बात की जाती है। कहने का मतलब हुआ कि अनुच्छेद 108 कहता है कि जब साधारण विधेयक पर जब दोनों सदनों के बीच में गतिरोध पैदा हो जाता है तो हम ऐसे में एक संयुक्त बैठक का प्रावधान करते हैं, जिसे राष्ट्रपति तो आहूत करता है यानी बुलाता है और लोकसभा स्पीकर इसकी अध्यक्षता करता है। अगर लोकसभा स्पीकर नहीं है तो उपाध्यक्ष इसकी अध्यक्षता करेगा। लेकिन ध्यान देने वाली बात है कि एक तो धन विधेयक और संविधान संशोधन विधेयक जो तीन सौ अड़सठ के अतिरिक्त मतलब तहत होते हैं, इन पे संयुक्त बैठक का कोई भी प्रावधान नहीं होता है। अगर गतिरोध होता है तो विधेयक समाप्त हो जाएगा। यहाँ पर हम इसके आगे देख लेते हैं। अनुच्छेद 118 का चार लोकसभा का अध्यक्ष संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है, जो मैंने बताया, और तीन बार दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई जा चुकी है। 1961 में प्रथम संयुक्त बैठक जो थी दहेज निरोधक विधेयक पर, वर्ष 1978 में द्वितीय संयुक्त बैठक बैंक सेवा आयोग निरसन विधेयक पर, तीसरी जो है 2002 में संयुक्त बैठक पोटा के लिए बुलाई गई थी, prevention act of terrorism activity के लिए थी ये। वहीं कानूनी कोई अगर कानूनी विधेयक संसद के दोनों में से किसी एक सदन के पटल पर रखा जा सकता है, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय अंतिम रूप से लोकसभा अध्यक्ष करेगा और इसका निर्णय अंतिम होता है। भारत के लोक वित्त पर संसद के नियंत्रण के लिए संसद के समक्ष वार्षिक वित्तीय विवरण जो कि आर्टिकल 112 है प्रस्तुत किया जाता है, और इसी 112 के वार्षिक वित्तीय विवरण को ही हम आम भाषा में बजट कहते हैं। लेकिन ध्यान देना, संविधान में कहीं भी बजट शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। भारत की संचित निधि से धन निकालने के लिए विनियोग विधेयक पारित करना पड़ता है सरकार को, और संविधान के अनुच्छेद 116 के अनुसार विनियोग विधेयक के न पारित होने की स्थिति में जब संघ सरकार को धन की आवश्यकता होती है तो लोकसभा को लेखानुदान के माध्यम से निश्चित अवधि के लिए भारतीय संचित निधि से अग्रिम निधि प्रदान करने की शक्ति प्राप्त है। भारतीय संसद का सचिवालय सरकार से स्वतंत्र होता है, मतलब भारतीय संसद का जो सचिवालय होता है वो सरकार से स्वतंत्र होता है, क्योंकि सरकार का मतलब होता है कार्यपालिका और संसद का मतलब हो गया विधायिका, तो विधायिका कार्यपालिका से स्वतंत्र होती है। वहीं भारतीय संसद संसदीय समितियों के माध्यम से प्रशासन का नियंत्रण भी करती है, यानी प्रशासन पर जैसे एक लोक लेखा समिति हो गई, फिर आपकी प्राकलन समिति हो गई, सार्वजनिक उपक्रम की समिति हो गई, कार्य सलाहकार समिति हो गई, कार्य नियम समिति हो गई, जाँच समिति हो गई, विशेषाधिकार समिति हो गई, बहुत सारी समितियाँ होती हैं जो हम अगले चैप्टर में पढ़ेंगे इस चीज़ों को। लेकिन उससे पहले अब हम करेंगे अपने प्रश्नों को जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज बन रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम अब पहले प्रश्नों को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक है राज्यसभा और लोकसभा। तो इसमें पूछा क्या जा रहा है कि आपको कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं और यहाँ पर पूछा जा रहा है कि एक्स के स्थान पर निम्नलिखित में से किसे रखना ठीक रहेगा। अब ये प्रश्न बड़ा सही है। देखिए, राज्यसभा में दो से पचास, दो सौ पचास से अनधिक सदस्य नहीं होते, बिल्कुल सही, यानी राज्यसभा की जो सदस्य संख्या वो ढाई सौ है, वहीं लोकसभा की पाँच सौ बावन है। बारह राज्यसभा में जो है कि नॉमिनेट होते हैं, लोकसभा में पाँच से पाँच सौ तीस जो है कि राज्यों से आते हैं, और राज्यसभा में दो सौ अड़तीस राज्य और संघ शासित प्रदेशों से आते हैं। और साथ ही साथ दो जो है, ध्यान दीजिएगा, दो से अधिक जो निर्देशित सदस्य नहीं हो सकते वो एंग्लो इंडियन से हो सकते हैं, तथा एक्स के अंकित स्थान पर निम्नलिखित में से किसे रखना ठीक होगा। तो अब यहाँ लिख रहा है, वे मंत्री जो संसद के सदस्य नहीं हैं, जिन्हें अपना पद संभालने और के बाद छः माह के भीतर अपना निर्वाचन संसद के किसी सदन के लिए करवाना होता है, बीस से अधिक नाम निर्देशित सदस्य या संघ राज्य क्षेत्रों से बीस से अनधिक प्रतिनिधि और महान्यायवादी जैसे संसद। तो बी सी ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर अभी आपने देखा कि 20 से अधिक वाला प्रोविजन नहीं दिया गया, क्योंकि पाँच सौ बावन सीटों में बता दिया गया कि 530 तो राज्यों से आएगी और दो एंग्लो इंडियन से आएँगे, लेकिन ये तो हुए 532, 20 की कमी है जो संघ राज्य क्षेत्रों से आएँगे, तो इसलिए एक्स के स्थान पे इसी को रखा जाएगा, इसलिए सी ऑप्शन सही भी हो गया। यूपीएससी के प्रश्न, आईएएस के प्रश्न इसी तरीके से जटिल बनाए जाते हैं। हम दूसरा देखते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद सतासी के अंतर्गत भारत का राष्ट्रपति अभिभाषण देता है। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में, संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन में या संसद के दोनों सदनों के संयुक्त सत्र में और एक साथ समवेत संसद के दोनों सदनों में। तो यहाँ पर देखिए संयुक्त बैठक में अधिवे जो होता है वो तो अध्यक्षता करता है स्पीकर, तो यहाँ पे तो ये ऑप्शन गलत हो गया। वहीं यहाँ पे दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन में, तो यहाँ पर भी नहीं, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि ये संसद के जो दोनों सदन हैं उन्हें समवेत करके, और ये कब होती हैं, प्रत्येक वर्ष पहले सत्र के दौरान, और जब भी लोकसभा के आम चुनाव होते हैं उसके बाद भी पहली बार ये भाषण देते हैं, राष्ट्रपति महोदय के द्वारा दिया जाता है। यहाँ पढ़ेंगे, भारतीय संविधान के अनुच्छेद सतासी के अनुसार भारत का राष्ट्रपति लोकसभा के लिए प्रत्येक साधारण निर्वाचन के पश्चात प्रथम सत्र के आरंभ में और प्रत्येक वर्ष के प्रथम सत्र के आरंभ में एक साथ समवेत संसद के दोनों सदनों को अभिभाषण देता है, जिसके बाद क्या होता है, एक धन्यवाद प्रस्ताव भी प्रस्तुत किया जाता है सरकार के द्वारा कि राष्ट्रपति महोदय को धन्यवाद दिया जाता है दोनों संसद सदनों के द्वारा कि आपने हमें संबोधित किया। तो ये धन्यवाद प्रस्ताव वगैरह ये सारी चीज़ें यहीं पर होती हैं, आगे मिलेगा, हम उस पर चर्चा करेंगे। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति के विशेष अभिभाषण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? राष्ट्रपति लोकसभा के साधारण निर्वाचन के पश्चात प्रथम सत्र और प्रत्येक वर्ष के प्रथम सत्र के आरंभ में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करता है। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, इस संयुक्त बैठक लिखा हुआ शब्द है। और दूसरा प्रश्न है, मतलब दूसरा स्टेटमेंट, राष्ट्रपति अपने अभिभाषण में संसद को उसके आवाहन के कारणों के विषय में सूचित भी करता है। तो यह भी बिल्कुल सही है। और देखिए प्रश्न कब कब पूछा हुआ है, लेटेस्ट आपका पूछा गया है UPPCS Pre 2021। तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे सही हो जाएंगे कि संयुक्त अधिवेशन का मतलब ही हो गया यहाँ पे दोनों संसद सदनों को ज्वाइंट करके बुलाया गया और दोनों पे विचार विमर्श किया गया। क्वेश्चन नंबर फोर है, भारतीय भारत के संविधान में निम्नलिखित में से क्या कथित है? राष्ट्रपति संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होगा, यह गलत है क्योंकि लोकसभा के सदस्य बनने की योग्यता होनी चाहिए। संसद राष्ट्रपति और दोनों सदनों से मिलकर बनती है, बिल्कुल। संसद में तीन चीज़ें आती हैं, एक तो होते हैं प्रेसिडेंट, दूसरे होते हैं लोकसभा, तीसरी होती है राज्यसभा। तो ये तीनों ही मिलकर जो है कि संसद का निर्माण करते हैं। इसलिए यहाँ पर पूछा जा रहा है कि क्या कथित है। देखिए भारत के संविधान में निम्नलिखित में से क्या कथित है, तो राष्ट्रपति संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पर अगर इस स्टेटमेंट को देखें तो ये सही है कि वो किसी भी सदन का सदस्य नहीं है, बल्कि लोकसभा के सदन के सदस्य बनने की केवल योग्यता रखता है, न कि उसका सदस्य होता है। इसलिए यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट सही हो जाएगा, बी स्टेटमेंट सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, राष्ट्रपति संसद का हिस्सा नहीं होता है, संसद का हिस्सा होता है, संसद का हिस्सा होता है और संसद में बैठता है, संसद में वोट दे सकता है, न तो वोट देता है, न वो बैठते हैं, और न ही ऐसा होगा कि वो संसद के हिस्से नहीं होंगे। तो बी ऑप्शन सही है क्योंकि संसद का हिस्सा उन्हें माना जाता है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारतीय संसद बनती है तो राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति से, तो डी ऑप्शन सही हो गया आपका। क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारत में संसद मिलकर निर्मित होती है सेम। देखिए इसमें राष्ट्रपति आएंगे, लोकसभा आएगी और राज्यसभा आएगी, तो एक दो तीन, तो इन तीनों को मिलाकर बनती है, तो ए ऑप्शन सही हो गया। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एट, भारतीय संसद में निम्नलिखित में से कौन शामिल है? लोकसभा एवं राज्यसभा, लोकसभा राज्यसभा और प्रधानमंत्री, लोकसभा के अध्यक्ष एवं लोकसभा, राष्ट्रपति और दोनों सदन। तो दोनों सदन यानी कि लोकसभा राज्यसभा और साथ ही साथ राष्ट्रपति, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पर फिर से वही पूछ रहा है कि भारतीय संसद के सही गठन को चिन्हित कीजिए। तो कहने का मतलब हो गया एक तो राष्ट्रपति आएंगे, राज्यसभा आएगी और लोकसभा आएगी, ये तीनों ही गठित किए जाएंगे मिलकर, तो सी ऑप्शन सही है। अगले प्रश्न को देखें, भारतीय संसद में निम्न में से कौन सम्मिलित है? तो यही प्रश्न आप देखेंगे अलग-अलग भाषा में कई बार रिपीट हो रहा है। एक तो उसमें राष्ट्रपति होते हैं, लोकसभा होती है और राज्यसभा होती है, और ऐसे प्रश्न आपको यहाँ से पूरी तरीके से रट जाएंगे, याद हो जाएंगे। भारतीय संसद के घटक, फिर से वही चीज़ पूछ लिया, इस बार घटक पूछ लिया है मेंस में, तो राष्ट्रपति हो गया, लोकसभा हो गया और राज्यसभा हो गया, तो बी ऑप्शन सही है। Question number next third twelve, Bharat निम्नलिखित में से कौन संसद का अनन्य भाग नहीं है? तो देखिए राष्ट्रपति भी भाग है, लोकसभा भी भाग है और राज्यसभा भी भाग है, लेकिन राष्ट्र उपराष्ट्रपति नहीं है, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा क्योंकि ये इसका अनन्य भाग नहीं माना जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होना आवश्यक होता है? तो कम से कम दो बार। ऐसा क्यों? क्योंकि छः माह का अंतराल होना चाहिए, छः माह से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए। और एक साल में बारह माह होते हैं, अगर बारह महीने में आप छः छः बार डिवाइड करोगे तो एक बैठक तो मान लीजिए छः महीने पहले हो गई और एक बैठक छः महीने बाद होगी, तो इस तरीके से एक साल कंप्लीट हो जाएगा। और यही पूछ रहा है कि कम से कम कितनी बार जो है कि बैठक होनी चाहिए संसद की एक साल में, तो दो बैठकें तो होनी ही चाहिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, संसद के दो सत्रों के बीच आधिकारिक अंतराल होना चाहिए, छः महीने का अंतराल होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, संसद के अधिकारियों में सम्मिलित होते हैं कौन-कौन? अध्यक्ष लोकसभा के आते हैं, उपाध्यक्ष लोकसभा के आते हैं, महासचिव लोकसभा के आते हैं, अध्यक्ष राज्यसभा के आते हैं। तो आप देखेंगे कि महासचिव को जो है कि इसमें काउंट नहीं किया जाना चाहिए, लेकिन आप देखेंगे कि लोकसभा अध्यक्ष भी आएंगे, उपाध्यक्ष भी आएंगे, महासचिव भी आ जाएंगे और अध्यक्ष भी आ जाएंगे। अध्यक्ष का मतलब हो गया यहाँ पे जो सभापति बनते हैं, और सभापति कौन होता है? आपके उपराष्ट्रपति होते हैं। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा कि चारों स्टेटमेंट सही है।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है 16, संसद विधानसभा के किसी सदस्य की सदस्यता तब समाप्त समझी जाती है जब वह बिना सदन को सूचित किए बिना अनुपस्थित रहता है। तो 60 दिन तक अगर वो गायब है तो उसको ये मान लिया जाता है कि इनकी सदस्यता समाप्त हो गई। तो ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 17, एक एमपी यानी member of parliament and third संसद के सदस्य की सीट को रिक्त घोषित किया जा सकता है यदि वह सदन से लगातार कितनी अवधि के लिए अनुपस्थित है। 60 दिन का मतलब हो गया 2 महीने, तो 2 महीने तक अगर वो लगातार अनुपस्थित है। क्वेश्चन नंबर 18, बिना अनुमति के कितने दिन संसद से अनुपस्थित रहने पर किसी सांसद को अयोग्य घोषित किया जा सकता है? 60 दिन। बी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 19 है, सर्वप्रथम एक सांसद या विधायक को इस आधार पर सदस्यता से अयोग्य घोषित किया गया कि वह सदन की अनुमति के बिना उसकी 60 लगातार बैठकों में अनुपस्थित रहा। तो सामान्यतः इसको जो है कि अब ध्यान दीजिएगा, इसमें कह रहा है इसमें कि सर्वप्रथम एक सांसद विधायक को इस आधार पर सदस्यता से अयोग्य घोषित किया गया कि वह सदन की अनुपस्थिति में लगातार, तो राज्यसभा के लिए यहाँ पे कहा जा रहा है, राज्यसभा के लिए। क्वेश्चन नंबर 20 है, किसी मंत्री के विरुद्ध विशेषाधिकार प्रस्ताव उठाया जा सकता है जब वह सरकार में विश्वास खो दे, लंबे समय तक स्वयं को अनुपस्थित रखता है, किसी मामले के तथ्यों को रोकता है और तथ्यों को बिगड़ा हुआ वर्णन देता है, मंत्रिमंडल के सामूहिक उत्तरदायित्व से बचता है। तो सी ऑप्शन, क्योंकि कोई भी व्यक्ति या कोई भी मंत्री व्यक्तिगत विशेषाधिकारों का प्रयोग करके तथ्यों को बिगड़ा हुआ या गलत रूप में प्रस्तुत नहीं कर सकता है। क्वेश्चन नंबर 21 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संसद निरर्हता निवारण अधिनियम 1959 कई पदों को लाभ का पद के आधार पर निरर्हता से छूट देता है, जैसे राष्ट्रपति का पद, राज्यसभा के अध्यक्ष का पद, उपराष्ट्रपति का पद, लोकसभा स्पीकर का पद, ये सारे। और उपयुक्त अधिनियम 5 बार संशोधित किया गया था। शब्द जो है लाभ का पद, ये भारत के संविधान में भली भांति परिभाषित किया गया है। तो देखिए तीसरा स्टेटमेंट ही गलत है और तीसरे के आधार पर आप एलिमिनेट कर सकते हो कि कूट संख्या यह भी गलत, यह भी गलत, यह भी गलत, तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22 है, लाभ के पद का निर्णय यानी डिसीजन कौन करेगा? राष्ट्रपति एवं राज्यपाल या संघीय संसद करेगी, या फिर अगले ऑप्शन को देखते हैं हम लोग 23 में उच्चतम न्यायालय और संघ लोक सेवा आयोग। तो देखिए मुख्य रूप से जो है कि संसद करती है, संघीय संसद ही इसका जो है कि बताएगी कि कौन से लाभ के पद हैं और कौन से नहीं हैं। क्वेश्चन नंबर 23 देखें, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रावधान भारतीय संविधान के अंतर्गत संसद के सदस्यों के विशेषाधिकारों और उन्मुक्तियों को निर्धारित करता है? तो यह आर्टिकल नंबर 195 हो गया, यह संसद के सदस्यों से रिलेटेड है। लेकिन अगर हम कहें कि विधानसभा के सदस्यों को भी तो विशेषाधिकार मिलता है, तो उनकी बातें आर्टिकल नंबर 194 में लिखी गई हैं। किसमें लिखी गई? 194 में, उनको भी ये अधिकार प्राप्त है।
आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन संसद सदस्यों का सामूहिक विशेषाधिकार नहीं है? चर्चा एवं प्रक्रिया की स्वतंत्रता, संसद के किसी संसद के आंतरिक विषयों के संचालन का अधिकार, साक्षी के रूप में उपस्थित उपस्थिति से स्वतंत्रता और अपरिचितों को सदन से बाहर रखने का विशेषाधिकार। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा कि साक्षी के रूप में उपस्थिति से स्वतंत्रता यह सामूहिक विशेषाधिकार नहीं है बल्कि व्यक्तिगत विशेषाधिकार होगा। सामूहिक का मतलब है जैसा समूह कर रहा है वैसा ही आपको करना पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 25 देख लेते हैं हम लोग। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत न्यायालयों द्वारा संसद की कार्यवाहियों की जांच करना प्रतिबंधित किया जा सक किया गया है? अनुच्छेद 122। 122 में कहा गया है कि संसद में जो भी कार्यवाहियां हो रही हैं वो न्यायालय के समक्ष नहीं रखी जाएंगी, यह न्यायालय उसकी जांच नहीं कर सकता है। क्वेश्चन नंबर 26 है, निम्नलिखित में से किनको लोकसभा और राज्यसभा दोनों के निर्वाचनों में मतदान का अधिकार होता है? संसद के निम्न सदन में निर्वाचित सदस्यों को, संसद के उच्च सदन के निर्वाचित सदस्यों को, राज्य विधानमंडल के उच्च सदन के निर्वाचित सदनों सदस्यों को और राज्य विधानमंडल के निम्न सदन के निर्वाचित सदस्यों को। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा क्योंकि ये जो है कि लोकसभा के और राज्यसभा दोनों के निर्वाचनों में मतदान का अधिकार भी इनको मिलता है। ठीक है, तो अगला देख लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर 27, निम्नलिखित में से कौन सा सही है? राज्यसभा के सभी सदस्यों का निर्वाचन राज्यों की विधानसभाएं करती हैं। अब यहाँ पे देखिए सभी सदस्यों का निर्वाचन है तो बिल्कुल सही हो जाएगा। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, अतः राज्यसभा का कोई भी सद, कोई सदस्य ही उपराष्ट्रपति पद के लिए चुनाव लड़ सकता है। तो देखिए यहाँ पर लिख रहा है कि राज्यसभा का ही कोई सदस्य लड़ सकता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, बस योग्यता अगर उसके पास है तो भी लड़ सकता है। तीसरा है, लोकसभा और राज्यसभा में एक बात में अंतर है कि लोकसभा का निर्वाचन तो कोई प्रत्याशी भारत के किसी भी राज्य से लड़ सकता है, पर राज्यसभा का प्रत्याशी सामान्यतः वहीं का होना चाहिए जहां से वह प्रत्याशी बन रहा है। यह बात तो गलत है क्योंकि इसमें हमने पढ़ा था राज्यसभा के चैप्टर में कि राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए आप भारत के नागरिक होने चाहिए और भारत में कहीं पर भी मतदाता सूची में आपका नाम होना चाहिए, न कि उस राज्य में हो जिस राज्य से आप चुने जाने के लिए हैं। और अगला है, भारत के संविधान में राज्यसभा के नामित सदस्य की मंत्रिपरिषद पर नियुक्ति का स्पष्ट शब्दों में निषेध दिया हुआ है। तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट ही गलत दिया हुआ है, तो आप देख सकते हैं। अगले प्रश्न को हम लोग सीधे क्वेश्चन नंबर 29 है, संसद राज्य सूची के विषय के संबंध में कानून बना सकती है राष्ट्रपति की इच्छा से। यदि राज्यसभा ऐसा संकल्प पारित करती है किसी भी परिस्थिति में या संबंधित राज्य के विधानमंडल से पूछकर। तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा क्योंकि राज्यसभा अगर ऐसा संकल्प पारित करती है तो राज्य सूची के विषय में संबंध में कानून बना सकती है। जैसे आर्टिकल 249 का प्रयोग करके, जिसमें राष्ट्रीय हित के बारे में बताया जाए कि यह विषय राष्ट्रीय हित का है तो आप उस पर बना सकते हो। तीसरा क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है थर्टी, संघीय संसद राज्य सूची के किसी भी विषय पर कानून बना सकती है। कब? अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को प्रभावी करने के लिए, बिल्कुल सही बात है। और संबंधित राज्यों की सहमति से, यह भी सही बात है। अगर दो या दो से अधिक राज्य अगर सहमति देते हैं किसी विषय पर कानून बनाने के लिए तो वो बना सकती है। राज्य में जब राष्ट्रपति शासन लागू रहने की अवस्था में, यहाँ पर भी, और राष्ट्रीय हित में जब राज्यसभा दो तिहाई बहुमत से इस विशेष मतलब इस हेतु कोई प्रस्ताव पारित करती है, तो आप देखेंगे यहाँ पे चारों ही स्टेटमेंट सही हैं आपके, यहाँ पे चारों ही स्टेटमेंट आपके सही हैं। आइए इसके उत्तर को देख लेते हैं हम लोग। यहाँ लिखा हुआ भी है कि सभी चारों स्टेटमेंट, तो हम कहेंगे जी बिल्कुल सभी चारों स्टेटमेंट सही हैं। और अगले प्रश्न को देखते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को प्रभावी बनाने हेतु संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है? तो जब अंतर्राष्ट्रीय प्रोविजन की बात आती है तो आर्टिकल दो सौ तिरपन का प्रयोग किया जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को क्रियान्वित करने के लिए दो सौ तिरपन के तहत हम राज्य सूची पर विषय बना सकते हैं, कानून बना सकते हैं। भारतीय संसद राज्य सूची के विषयों पर विधायन नहीं कर सकती है जब तक, कब तक नहीं कर सकती विधायन? जब तक भारत का राष्ट्रपति उसे ऐसा करने का निर्देश न दे, यह गलत है। राज्यसभा का प्रस्ताव पारित करे कि ऐसा करना राष्ट्रीय हित में आवश्यक है, यह बात सही है। विधानसभा का अध्यक्ष प्रमाणित करे कि ऐसा विधान आवश्यक है, यह भी गलत। और राष्ट्रीय आपातकाल लागू हो, तो जब सेकंड कंडीशन और फोर्थ कंडीशन रहेगी तभी आप विधायन बना सकते हो, अदरवाइज नहीं। तो सेकंड और फोर्थ आपका सही हो जाना चाहिए। ये रहा डी ऑप्शन सही हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, अंतर्राष्ट्रीय संधियों को भारत के किसी भाग अथवा संपूर्ण भारत में लागू करने के लिए संसद कोई भी कानून बना सकती है, सभी राज्यों की सहमति से, बहुसंख्यक राज्यों की सहमति से, संबंधित राज्यों की सहमति से या बिना किसी राज्य की सहमति से। तो जब अंतर्राष्ट्रीय संधि की बात आ रही है तो आर्टिकल दो सौ तिरपन का प्रयोग किया जा रहा है, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा कि किसी भी राज्य की यहाँ पे सहमति की आवश्यकता नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर हम देखते हैं, संविधान के विषयों की सूची में दिए गए विषयों के अतिरिक्त विषयों पर कानून कौन बना सकता है? तो ध्यान दीजिएगा कि संविधान में जो राज्य की सूची दी गई है, यहाँ पे विषय सूची की जगह यहाँ पे होना चाहिए था राज्य सूची। राज्य सूची पर एक तो राज्य विधानमंडल तो बनाता ही बनाता है, साथ ही साथ संसद भी बनाती है, जिसमें वो 249 का प्रयोग करते हैं, 250 का प्रयोग करते हैं, 253 का प्रयोग करते हैं और 260, अ, अ, अर्थात चलिए आगे देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, अध्यक्ष सदन के किसी भी सदस्य को बोलने से रोक सकता है और अन्य किसी सदस्य को बोलने के लिए कह सकता है। तो यह घटना क्या कहलाती है? यील्डिंग द फ्लोर, अर्थात बैठ जाना, यानी कि फ्लोर पर बैठ जाने का मतलब अपनी सीट पर बैठ जाइए, किसी दूसरे को अब बोलने दीजिए, आपका समय पूरा हो चुका है, ऐसा होता है ना। अब यहाँ पर यही चीज़ बोली जा रही थी। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, संसद में शून्यकाल का समय क्या होता है? सामान्यतः प्रश्नकाल के बाद आता है। देखिए ग्यारह से बारह तो होता है आपका प्रश्नकाल, जिसमें मंत्री और संसद सदस्यों से प्रश्न पूछा जाता है, लेकिन बारह से एक का प्रश्न जो समय होता है वो होता है आपका शून्यकाल। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है, भारतीय संसद की कार्यवाही में शून्यकाल का क्या अर्थ है? सत्र का प्रथम घंटा, जब विशेषाधिकार प्रस्ताव स्वीकृत होता है, प्रश्नकाल के पूर्व का काल, प्रश्नकाल के ठीक पश्चात का काल। तो देखिए यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा कि प्रश्नकाल के ठीक पश्चात का कार्यकाल यहाँ पर। और अगले प्रश्न को देखते हैं, शून्यकाल संसदीय व्यवस्था को किस देश की देन है? तो शून्यकाल जो है यहाँ पर पूछा जा रहा है कि शून्यकाल किस देश की संसदीय व्यवस्था में शुरू किया गया, तो ये भारत की ही अपनी एक मौलिकता है, भारत की अपनी एक अलग विशेषता है जिसको भारत में खुद शुरू किया गया। लोकसभा में शून्यकाल की अवधि अधिक से अधिक कितने हो सकती है? तो एक घंटे की होती है, जो कि बारह बजे से लेके एक बजे तक होती है। अगला प्रश्न है, राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ होता है क्या होता है? राजनीतिक शब्दावली में जब वह दिन जब संसद में कोई कार्य नहीं होता, निलंबित प्रस्ताव, स्थगन काल या प्रश्नोत्तर सत्र। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, जहां पे प्रश्न पूछे जाते हैं और उनके उत्तर दिए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू देख, फोर्टी वन देखते हैं। लोकसभा में किसी विधेयक, यहाँ पे लिख रहा है कि लोकसभा में किसी विधेयक पर आम बहस निम्नलिखित में से किस स्तर पर होती है? विधेयक की प्रस्तुति के समय में, या द्वितीय वाचन, या तृतीय वाचन, या प्रतिवेदन के स्तर पे। तो जब लोकसभा में कोई विधेयक प्रस्तुत किया जाता है तो उसके तीन चरण होते हैं, पहला वाचन, दूसरा वाचन और तीसरा वाचन। तो देखिए पहले वाचन में तो उसे प्रस्तुत किया जाता है, उसके बारे में की पॉइंट्स बता दिए जाते हैं कि हम ये किस उद्देश्य से लेकर आए। पूरी बहस मुख्य रूप से सेकंड वाचन में होती है। मतदान की प्रक्रिया, राज्यसभा लोकसभा दोनों सदनों में जाना, उस पर जांच करना, कमेटी का बैठना, ये सभी चीज़ें जो है कि द्वितीय वाचन में होती है। और फिर तीसरे वाचन में जो है कि उसे सर्वसम्मति से मतदान के द्वारा उसे पास कर दिया जाता है। तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है बहस के लिए, तो ये दूसरे जो है कि वाचन में होती है ये बहस। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, जब संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में कोई विधेयक निर्दिष्ट किया जाता है तो इसे किसके द्वारा पारित की करना होता है? उपस्थित तथा मतदान देने वाले सदस्यों का साधारण बहुमत, उपस्थित तथा मत देने वाले सदस्यों का तीन चौथाई बहुमत, सदनों का दो तिहाई या सदनों का पूर्ण बहुमत। तो देखिए जब कोई विधेयक संपूर्ण मतलब होता है, मतलब संयुक्त बैठक में जब बैठता है, अर्थात संयुक्त बैठक के अधिवेशन में जब उसको पेश किया जाता है कि गतिरोध जो हो गया था लोकसभा राज्यसभा में, इसको समाप्त करने के लिए, तो उसे सामान्यतः साधारण बहुमत से पास किया जाता है। तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर 43 देखते हैं, यदि राष्ट्रपति ने संसद के संयुक्त सत्र के लिए अधिसूचना जारी कर दी और इस बीच लोकसभा विघटित हो जाए तो क्या होगा? संयुक्त सत्र यथासमय आहूत किया जाएगा, संयुक्त सत्र निरस्त हो जाएगा, संयुक्त सत्र नई लोकसभा के गठन के बाद होगा और विधेयक व्यपगत हो जाएगा। तो विधेयक व्यपगत यानी कि जो है कि समाप्त भी नहीं होगा। और यहाँ पर जो इसका सही जवाब होगा ए हो जाएगा कि संयुक्त सत्र अपने ही समय पर बुलाया जाएगा, भले लोकसभा विघटित हो गई है, लेकिन जो लोकसभा विघटित होने में जो सदस्य शामिल थे वो सारे के सारे उस दिन उपस्थित होंगे जिस दिन राष्ट्रपति ने उसका समय निर्धारित किया था, और वहाँ बैठ के उस पर चर्चा होगी और साधारण बहुमत से उस विधेयक को पास किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 44 हम देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करेगा? तो लोकसभा का स्पीकर जो है कि दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है। अब यहाँ देखेंगे कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 118 के अनुसार संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता लोकसभा का अध्यक्ष यानी स्पीकर करता है। अगर अध्यक्ष अनुपस्थित है तो ऐसी स्थिति में अध्यक्ष की अनुपस्थिति में लोकसभा का उपाध्यक्ष पीठासीन अधिकारी हो जाता है उस बैठक का। अगर वह भी अनुपस्थित है यानी उपाध्यक्ष भी, तो राज्यसभा का उपसभापति उसकी अध्यक्षता करेगा। अगर मान लीजिए राज्यसभा का उपसभापति भी अगर अनुपस्थिति है तो ऐसा व्यक्ति पीठासीन होगा जो बैठक में उपस्थित सदस्यों द्वारा तय किया जाएगा। तो कुल मिला के इस तरीके से लोग जो स्पीकर होते हैं, जो संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करते हैं, उनका ये प्रोविजन होता है कि आप कैसे जो है कि करेंगे। क्वेश्चन नंबर 45 है, संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो स्पीकर महोदय करते हैं, वो भी कौन से? लोकसभा के मुख्य रूप से स्पीकर महोदय साहब करते हैं। क्वेश्चन नंबर 46 है, निम्नलिखित में से कौन लोकसभा तथा राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन में सभापतित्व करता है, अर्थात उसकी अध्यक्षता करता है? तो लोकसभा स्पीकर, और ये आर्टिकल नंबर 118 में वर्णित किया गया है। क्वेश्चन नंबर 47 है, भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा के स्पीकर। कौन? लोकसभा के स्पीकर यानी अध्यक्ष महोदय। क्वेश्चन नंबर 48 है, निम्नलिखित में से कौन संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता करने के लिए अधिकृत किया गया है? तो यहाँ पर आप देखेंगे कि न तो राष्ट्रपति होता है न उपराष्ट्रपति होता है। आगे देखते हैं, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों ही नहीं है। भारत का प्रधानमंत्री और लोकसभा का अध्यक्ष, तो लोकसभा के अध्यक्ष महोदय के द्वारा जो है कि अध्यक्षता की जाती है। क्वेश्चन नंबर 49 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
और हम विचार करना शुरू कर देते हैं। भारत के संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान 108 में स्वीकृत किया गया है। लोकसभा तथा राज्यसभा की प्रथम संयुक्त बैठक 1961 में हुई थी। भारतीय संसद के दोनों सदनों की दूसरी संयुक्त बैठक बैंक सेवा आयोग निरसन बिल को पारित करने के लिए हुई थी। तो देखेंगे आप, पहला स्टेटमेंट भी सही है, तीसरा स्टेटमेंट भी सही है, लेकिन अगर हम दूसरे की बात करें कि दूसरा सही है कि नहीं, तो आइए हम देख लेते हैं इसके उत्तर को कि ये तो तीनों ही सही हैं। क्या है? ये तीनों ही सही हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है फिफ्टी, संसद के दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन आयोजित होता है। भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए, भारत के उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए, संविधान में संशोधन से संबंधित विधेयक को पारित करने के लिए, या ऐसे विधेयक पर विचार करने के लिए, उसे पारित करने के लिए जिस पर दोनों सदनों में मतभेद हुआ हो। तो चौथा ऑप्शन ही केवल सही है, बाकी ये तीनों ही गलत हैं। तो आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो आज के लिए हम यहीं तक रुकेंगे कि आज हमने नोट्स पढ़े और इससे संबंधित 50 एम सी क्यूज़ किए, और आगे लगभग अभी 100 एम सी क्यूज़ और बचे हैं जो हम अगली क्लास में कवर करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.